Hello good evening students. आज हम इस वीडियो में बात करेंगे एक बहुत ही इम्पोर्टेंट ऐप के बारे में, जिसका नाम है samiksha app. Jammu and Kashmir में ये ऐप स्टूडेंट्स के के लिए स्पेशली डिज़ाइन की गई है। इसका एक मोटिव है, इसका एक मकसद है, वो पूरा होना चाहिए। तो आज बहुत सारे बच्चों को ये प्रॉब्लम आ रही थी इसमें लॉगिन करने में, बहुत सारे बच्चों ने टेक्स्ट मैसेजेस किए, इवन अभी भी कर रहे हैं। तो उनके लिए मैं स्पेशली ये वीडियो लेकर आया हूँ। आप ध्यान से, आराम से इस वीडियो को एंड तक देखेंगे, सुनेंगे और उसके बाद आप अपने फ़ोन में samiksha app login करेंगे। जिन बच्चों को लॉगिन करने में प्रॉब्लम आए वो कमेंट करके वीडियो में बता सकते हैं और मेरे व्हाट्सएप नंबर पे भी हमारे स्कूल के जो बच्चे होंगे तो वो मैसेज करके बता सकते हैं, मैं उनको एक बार फिर से हेल्प करूँगा। तो ये samiksha app है हमारी, इस पे आपने सबसे पहले क्या करना, लॉगिन। मैं एक स्टूडेंट की आईडी लॉगिन करने जा रहा हूँ, जो कि वो आ, एक स्टूडेंट है, उसकी आईडी ये है। तो इसमें जो पासवर्ड आपको मैंने बताया हुआ है वही पासवर्ड रहेगा, अपना पासवर्ड आपने लगाना है। जब आईडी और पासवर्ड आप लगा देंगे उसके बाद 14 डिजिट्स की आईडी होगी आपकी। एक बार आप नोट कर लेंगे, एक बार अच्छे से चेक कर लेंगे अगर आपको जो आईडी मिली है तो उसके बाद आपने यहाँ पे पासवर्ड वाले कॉलम में पासवर्ड एंटर करना है। फिर आपने इसको साइन इन के ऊपर क्लिक करना है। जो ही आप साइन इन पे, अभी ये ऐप चल नहीं रही है, कुछ प्रॉब्लम होगी, तो एक बार हम फिर से इस पर ट्राई मारते हैं, ज़रा देखते हैं कि ये ऐप क्यों नहीं चल रही है। ठीक है, अगर ये ऐप नहीं चलेगी तो हम कुछ और भी करेंगे। फ़िलहाल हम देखते हैं कि ये नहीं लॉगिन हो रही है। जैसे आपने देखा कि दो बार हमने ट्राई किया, लॉगिन नहीं हो रही है, बेक हो रहा है, तो ऐसी प्रॉब्लम आप सबको आ सकती है। फिर एक बार मैं इसको ट्राई करता हूँ, अगर नहीं हुई तो मैं अब थोड़ा सा ऑफिशियल आईडी से भी चेक कर लेता हूँ कि इसको प्रॉब्लम क्या है। शायद इस पे इस स्टूडेंट के नाम पे हमने या कोई मोबाइल नंबर रजिस्टर नहीं किया तो कोई एक नंबर रजिस्टर कर देते हैं। ठीक है, तो मैं एक लड़के का फॉर्म देख रहा था। ठीक है, तो इसको हम एक बार और चेक कर लेंगे कि इसकी डिटेल क्या भरी है। ये आपको नहीं मिलेगा, ये हम ही देख सकते हैं। ठीक है, ठीक है, ये नाइन्थ स्टैंडर्ड में है, इसका आधार भी आ गया, अकाउंट भी आ गया, लेकिन फ़ोन नंबर इसका खाली है। एक बार मैं इस पर अपना ही फ़ोन नंबर लगा के देखता हूँ, अगर इससे हो गया तो फिर आपको अपना मोबाइल नंबर भी रजिस्टर करवाना होगा, वो आप हमें मैसेज करोगे। मैसेज करने के बाद जब आपका नंबर रजिस्टर्ड हो जाए, एक बार हम फिर से ट्राई करते हैं। अब हमने मोबाइल नंबर को इसमें सबमिट किया है, तो हो सकता है कि अब ये हो जाए और होना भी चाहिए।
अब हमने जब इसको पासवर्ड, हाँ देखिए जब हमने वहाँ पे मोबाइल नंबर लगाया तो ओटीपी आ गया six four one three double four, ये हमने यहाँ पे इंटर करना है सिक्स फोर वन थ्री। तो दूसरी बात मैं आपको यहाँ पे ये बताना चाहूँगा कि जिन बच्चों का लॉगिन नहीं हो पा रहा तो उनका मोबाइल नंबर वहाँ पे अभी मोबाइल नंबर रजिस्टर नहीं हुआ है, तो वो भी आप मैसेज करोगे कि सर इस आईडी पे इस नाम पे मोबाइल नंबर रजिस्टर नहीं है, तो वो जो नंबर आपको रजिस्टर करना होगा हमारे स्कूल के बच्चों के लिए ये खासकर, तो वो नंबर आप बताएंगे, हम यहाँ से एक बार रजिस्टर, जैसे मैंने आपके सामने एक नंबर अपडेट किया तो ऐप पे हम लॉगिन कर सकते हैं। तो अब सबमिट करेंगे हम तो आसानी से लॉगिन हो जाएगा। अब हम देखते हैं कि लॉगिन के बाद हमारे पास क्या-क्या ऑप्शन आते हैं। अभी भी जैसे बच्चों के मैसेजेस आ रहे हैं हमें, तो या इस टाइम मैं कॉल भी नहीं ले पाऊँगा। इस पे आपके पास क्या आता है, टीचर्स फीडबैक, टीचर असाइंड, अभी एक ही दिखा रहे हैं, कुछ मैप करने हैं तो वो हो जाएंगे। Pending teachers feedback one, school feedback अभी कोई सबमिट नहीं हुआ, तो सबमिट फीडबैक एस सबमिट जो यहाँ पे येलो कलर का है इस पे आपने क्लिक करना, सबमिट फीडबैक। तो आप देखोगे कि मॉर्निंग असेंबली आपके स्कूल में होती है, ये तो कुदरती बात है कि ऐसा कोई स्कूल नहीं है जहाँ पे मॉर्निंग असेंबली नहीं होती है। तो आप इसको एंड तक ड्रैग करोगे, ये नीली लाइन आनी चाहिए, ठीक है। तो मैं इसको कर रहा हूँ कि हाँ हमेशा होती है। आ, आप नेशनल एंथम अपने स्कूल में गाते हैं, बिल्कुल गाते हैं, बड़े शौक से गाते हैं, तो आप इसको भी फुल ऑलवेज करोगे, ठीक है। प्रिंसिपल या जो हमारे प्रिंसिपल सर होते हैं, जो है एच ओ आई स्कूल के होते हैं, वो अवेलेबल रहते हैं असेंबली में, बिल्कुल रहते हैं अवेलेबल, ठीक है। पानी पीने के लिए स्कूल में है, अगर आपके स्कूल में तो पानी तो बहुत अच्छी फैसिलिटी है, चौबीस घंटे पानी होता है, तो उसमें भी हम बिल्कुल बोलेंगे कि पानी भी है, टॉयलेट्स वगैरह भी हैं, ठीक है। जो जो चीज़ें आपने इनको पढ़ना, तो इसको पढ़ने के बाद इसको टिक करते जाना, ठीक है। मिड डे मील, देखिए मिड डे मील की जो बात है वो तो एट्थ तक मिलता है, लेकिन यहाँ पे बनता वो तो आपने एट्थ तक तो आपने भी खाया और आपको इसका तजर्बा भी है, तो आप लिख सकते हो कि हाँ ये भी बनता है। तो आप हाथ धोते हो क्या? अब आप यहाँ पे ऐसा लिखोगे कि सर नहीं धोते हैं, तो ये भी एक अच्छी बात नहीं है, हाथ तो हर कोई धोता है, तो ऑलवेज तक जाना आपने, ठीक है, हम धोते हैं। अब क्वालिटी ऑफ फूड वो भी ठीक रहती है, ठीक है। हेल्थ चेकअप, अभी देखो हमारे स्कूल में हेल्थ चेकअप के लिए डॉक्टर्स की टीम आई थी ना, तो उन्होंने सभी बच्चों को चेकअप किया था, वो भी लिखोगे। अगर नहीं हुआ चेकअप तो आप लिख सकते हो कि नहीं हुआ, जिनका हुआ वो लिख सकते हैं कि हुआ है। स्पोर्ट्स एक्टिविटी तो डेली होती है, आजकल तो ज़्यादा स्पोर्ट्स पे ही है, ठीक है। तो लाइब्रेरी वगैरह भी हमारे पास है। What improvement are necessary in your opinions, तो आप क्या चाहते हो कि क्या कोई नई चीज़, क्या चेंज होना चाहिए, या आपके हिसाब से ऐसा कोई क्या चीज़ है कि कोई मेरे हिसाब से न्यू सब्जेक्ट कोई यहाँ पे इंट्रोड्यूस होना चाहिए।
या आप कुछ भी लिख सकते हो, ये मैं नहीं लिखूँगा क्योंकि सारे बच्चे इसमें क्या करेंगे, वो अपना अपना दिमाग नहीं लगाएंगे और कॉपी करेंगे। तो यहाँ पे आप अपना कोई भी आइडिया लिख सकते हो, ठीक है। तो या गेम्स पे ज़्यादा फोकस देना, कल्चरल एक्टिविटीज़ पे ज़्यादा फोकस देना, तो ये चीज़ें आप लिख सकते हो। या इंफ्रास्ट्रक्चर को तो कुछ भी आप इसमें ये लिख के आप इसको को प्रोसीड करेंगे, ठीक है। अब देखो सिलेक्ट लैंग्वेज, लैंग्वेज में आप यहाँ पे क्या करोगे, फ़िलहाल इंग्लिश करोगे। यहाँ पे जो टीचर का नाम आया ना यहाँ पे, अभी तो आपने स्कूल का रिव्यू दिया पहले, एक बार सबमिट करके इंग्लिश किया तो यहाँ पे जैसे मंजूर अहमद कटोच यहाँ पे नाम है, तो ये आपको क्या पढ़ाते हैं, ठीक है। ये तो लड़का यहाँ पे मेरे साथ बैठा हुआ है, ये कहते हैं कि उर्दू पढ़ाते हैं, ठीक है। तो उर्दू पे क्लिक कर लेंगे हम लोग। जो ही उर्दू पे क्लिक करेंगे तो नेक्स्ट क्या आपके टीचर आपको होमवर्क देते हैं, तो ये पहले आपने पेज पे लिख के रखना है, जैसे मैंने अभी पेज पे लिख के रखा, हाँ बराबर होमवर्क देते हैं, ठीक है। आपका होमवर्क चेक होता है, बिल्कुल होता है। जो भी क्लास में पढ़ते हो क्या आपको इसकी समझ आती है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपने फिल करने के बाद फिर आपने सबमिट करना, ठीक है। देखते हैं आगे कितने ऑप्शंस आएंगे। फर्स्ट टाइम ये ऐप यूज़ कर रहे हैं, हमें भी इतना अभी इसका एक्सपीरियंस नहीं है, तो मैं इसको फ़िलहाल ऑलवेज करूँगा। इसमें कुछ चीज़ों को हमने क्या करना, देखिए एक बार फिर पढ़ लेते हैं कि क्या क्या आपको ये सारे ऑप्शन पढ़ने हैं। क्या आप अपने डाउट्स क्लियर करने के लिए आपको बोला जाता है या तो आपको टाइम दिया जाता है, तो अगर दिया जाता है तो आप या ऑलवेज लिखोगे या वेरी ऑफन, जो भी आपको ठीक लगता है। क्या आपके टीचर्स स्कूल में प्रॉपरली बिहेव करते हैं आपके साथ, तो आपको जैसा लगता है ऑलवेज लगता है या वेरी ऑफन, वो आप लिख सकते हो। कॉर्पोरल पनिशमेंट मिलती है आपको, बिल्कुल भी नहीं मिलती है, तो मुझे लगता है कि इसमें आप does he she give corporal punishment in class, मुझे नहीं लगता। मंजूर सर से तो हमने खुद पढ़ा हुआ, वो तो कहाँ पनिशमेंट देते हैं, वो तो हंसते हंसते बात करते हैं। तो हाँ, मेरे जैसे कोई टीचर हो तो हो सकता है कि कभी कभार गुस्सा कर देते हैं, लेकिन यहाँ पे मेरे हिसाब से नेवर आएगा। Does your teacher give full assign time as per, हाँ टाइम टेबल के हिसाब से तो टाइम देते हैं, ये चीज़ें आपने यहाँ पे नोट रखनी है। Does teacher use mobile for personal purposes while taking class, तो क्लास के टाइम तो कोई भी यूज़ नहीं करता, ये तो मैक्सिमम स्कूल में क्लास में भी नहीं लाते हैं, जब कोई काम होगा वो ऑफिस में ही हो जाता है। Does teacher take regular assignment in test in class, हाँ टेस्ट वगैरह तो आ, होते रहते हैं, ये भी आप लिख लोगे।
फिर आपके पास एक और क्वेश्चन आता है कि does teacher give moral lesson like Nasha Mukt Bharat Abhiyan. ये तो हमेशा ही होते रहते हैं, इसमें तो आप लिख सकते हो कि कितनी बार हमने नशा मुक्त भारत पे एक्टिविटीज़ की है, चार्ट बनाए है, पेंटिंग की है, तो ये चीज़ें आपने ऑलवेज शो करनी है। Do you feel comfortable in interact with your teacher, तो आपको क्या कंफर्टेबल लगता है अपने टीचर्स? हमें तो बहुत कंफर्टेबल फील होता था, तो हाँ इस बच्चे को भी जो विकास का जिनका मैं फॉर्म भर रहा हूँ ये तो ऑफन कंफर्टेबल रहते हैं विद टीचर्स के साथ, तो इसमें हम ऑलवेज़ लिखेंगे क्योंकि ऑलवेज़ कंफर्टेबल रहते हैं। अब लास्ट में आ रहा है कि what changes you wish to have in your teacher, आप क्या चाहते हो कि आप अपने टीचर्स में और क्या चेंज आने चाहिए, क्या करने चाहिए वो, जैसे कि जो चीज़ आप में रहता है कि कमी रहती है तो वो आप लिख सकते हो। अगर आ, आपको लगता है कि सब चीज़ें ठीक है तो आप लिख सकते हो एवरीथिंग इज़ परफेक्ट, लेकिन अगर आपको लगता है कि कुछ चीज़ चीज़ चीज़ों की ज़रूरत है तो आप वो ज़रूरत बता सकते हो। तो अपनी क्लास के हिसाब से आपने अपना फीडबैक लिखना, ठीक है। अभी मैं ये सबमिट करूँ नहीं करूँ बाद में भरूँ वाला के, लेकिन ये आइडिया देने के लिए मैं आपको लिख रहा हूँ क्योंकि कुछ बहुत सारे बच्चे अभी भी कॉल कर रहे हैं कि सर लॉगिन ही नहीं हो रहा। फिलहाल लॉगिन के लिए मैं आपको ये बता रहा हूँ, तो बाकी आप, आपने फीडबैक में क्या भरना है क्या नहीं भरना वो आप देख। फिर आपने प्रोसीड पर करना है, जब प्रोसीड पे करोगे तो यहाँ पे आएगा do you want to continue, तो फिलहाल आप यस करो, देखते हैं कि यस करने के बाद क्या आता है, क्योंकि ये न्यूली डिज़ाइंड ऐप है, किसी को कोई पता नहीं कि नेक्स्ट ऑप्शन में क्या आने वाला है और क्या आएगा, इसलिए फ़िलहाल हम इसको कंटिन्यू करेंगे और हमें ये पता चलेगा कि आगे क्या आने वाला है। फीडबैक एडिट, यहाँ पे ये लिखेगा तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लोगे, जैसे मैंने स्क्रीनशॉट लिया फीडबैक एडिट, कि हमें भी पता चले कि आपने फीडबैक लिया, ओके। फिर क्या आता है कि फिर आपने लैंग्वेज सेलेक्ट करनी है। अब यहाँ पे आपको फिर क्या करना, अभी तो यहाँ पे एक ही टीचर शो हो रहा है क्योंकि यहाँ पे स्टाफ की कमी है, तो नॉन टीचिंग या जो एम टी एस वगैरह बाकी लोग पढ़ाते हैं उनको अभी ऐड नहीं किया, इनको भी ऐड कर देंगे। फिर आपने हर एक टीचर के सामने जो जो नाम आएंगे आपने क्या करना, वो फीडबैक तैयार करना, फिर हम फिर वो नेक्स्ट आ जाएगा। तो फ़िलहाल ये ठीक है, अभी एक आपका हो गया सबमिट रिव्यू। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर और कहीं किसी में किसी चीज़ में थोड़ी भी प्रॉब्लम आएगी तो आप मैसेज करके पूछ सकते हो। धन्यवाद।